नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हल्दी के डब्बे में रख दें एक चीज, चमत्कार खुद देखें। आपके किचन में हल्दी तो होगी ही, और ज्योतिष शास्त्र में हल्दी का होना सबसे ज़्यादा शुभता पैदा करने वाली वस्तु मानी गई है। वैसे भी हल्दी हर एक, चाहे आप बच्चों का बर्थडे मनाते हैं या फिर टीका करते हैं, विवाह होता है तो भी हल्दी और हल्दी को शगुन के तौर पर देखा जाता है। हल्दी आपके जीवन के हर क्षेत्र में फ़ायदा देती है, चाहे वो आपके जीवन में किसी भी क्षेत्र में हो, फ़ायदा देती है। आपके खाने पीने की चीज़ें हो, आपकी बीमारियों में हो, आपका करियर हो, हल्दी का प्रयोग आप करते ही हैं। हल्दी के टोटके आपके जीवन में तरक्की के नए रास्ते भी खोलते हैं और इन टोटके को करने से जीवन की समस्त बाधाएं, समस्याएं समाप्त हो जाती है, बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं। आज हम बात करेंगे आपके किचन में जो हल्दी है उस डब्बे में आखिर क्या रख दें एक चीज कि आपके जीवन जीने का तरीका ही बदल जाए और सरल हो जाए, जीवन की परेशानी कम हो जाए। देखिए, हर किसी के किचन में हल्दी का डब्बा होता है और हल्दी आप रखते ही हैं, और हल्दी का पाउडर तो डब्बे में स्टोर करके आप रखते ही हैं, चाहे वो कांच का डिब्बा हो या फिर प्लास्टिक का हो, लेकिन हल्दी के डब्बे में आप हल्दी रखते ही हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप किसी भी डब्बे में रख सकते हैं। अब उसमें आप रखते हैं तो देखिए, हल्दी जो होती है ये आपके कुंडली के बृहस्पति ग्रह से जोड़कर देखा जाता है। बृहस्पति ग्रह का मतलब होता है संतान, सुख, धन, मान, सम्मान, अनेक प्रकार के लाभ देते हैं। कुंडली में देवगुरु बृहस्पति जोड़कर देखा जाता है, तो उनको मजबूत करने के लिए पीली हल्दी की गांठ आप पूजा स्थान पर रखते ही हैं और रखना भी चाहिए। पूजा करते हैं जब तो नियमित रूप से आप यानी कि हल्दी की गांठ रखें पूजा स्थान पर, या फिर आप यानी कि सप्ताह में एक बार गुरुवार या फिर शुक्रवार, तो आपके गुरु तो मजबूत होंगे, खासकर गुरुवार के दिन रख दें, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको हल्दी की गांठ धारण भी कर लें तो गुरु ग्रह मजबूत होते हैं। गांठ यानी साबुत हल्दी, तो इससे भगवान विष्णु की और माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है। वैवाहिक जीवन में अगर समस्या है या करियर में आपको सरलता से सफलता नहीं मिल पा रही, तब एक चुटकी हल्दी डालकर पानी में आप नहाएं तो बहुत ही शुभ होता है। वैसे तो लोग यानी कि हल्दी का पेड़ भी लगाते हैं। हल्दी जो होता है ये कंद फल वाले होते हैं। अगर आपके घर में कभी नहीं लगाए तो मत लगाइए, वैसे आप घर में लगा सकते हैं। कच्ची हल्दी के बहुत फायदे होते हैं। अगर हल्दी का तिलक लगाया जाए नियमित रूप से, आप जब घर से बाहर निकलें तो मान सम्मान की प्राप्ति के लिए, धन बढ़ाने के लिए आप हल्दी का टीका लगाकर चलें। हल्दी हल्दी का तिलक, जैसे आपने नहाया, अब थोड़ा सा हल्दी श्री हरि के चरणों में लगाएं, उसी के साथ अपने माथे पर, कंठ पर या फिर कलाई में तिलक पर लगा लें तो आपकी विजय चारों दिशाओं में होने लगेगी। तो आज हम बात कर रहे हैं आपके किचन में हल्दी के डब्बे में क्या रख दें। देखिए, वास्तु की दृष्टि से हल्दी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर घर की नकारात्मक ऊर्जाओं से आप बचना चाहते हैं तब घर के बाउंड्री वाल पर अगर हल्दी से रेखा बना दिया जाए तो घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती।
हर कोई स्वच्छ, स्वस्थ रहता है। और मान लेते हैं कि आप फ्लैट में रहते हैं, आप बाउंड्री बाल में दे सकते हैं। हल्दी से रेखा नहीं खींच सकते, तब क्या करेंगे? तब आप मुख्य दरवाजे के बाहर, घर के मुख्य दरवाजे के पास आप हल्दी से स्वास्तिक बना दीजिए। बाहर की तरफ़ से इसके आपके घर में नकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश नहीं कर पाती। अगर विवाह होने में बहुत परेशानी आ रही है या वैवाहिक जीवन में लग रहा है कि अब सब खत्म होने वाला है, तब नियमित रूप से भगवान सूर्य को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें। आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, तब रविवार के दिन छोड़कर बाकी के दिन आप जो सूर्य भगवान है इनके निमित्त जल अर्पित करेंगे तो तुलसी के पेड़ में भी आप रविवार के दिन वाला आप तुलसी के पेड़ में डाल दीजिए। तो हल्दी वाला जल इससे आपके तुलसी भी हरी भरी रहेगी और भगवान सूर्य की कृपा भी आपको मिलेगा, गुरु भी मज़बूत रहेगा। कई बार क्या होता है कि माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए आप बहुत प्रयास करते हैं, लेकिन माँ लक्ष्मी जी लगता है कि जैसे रूठ गई हैं, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में आप एक प्रयोग करेंगे, लगातार कुछ दिनों तक करें, आपको लाभ होगा। अगर आपके आसपास आम का पत्ता है तो एक पत्ता ले लें आम का और एक बर्तन में पानी ले लें, उसमें एक चुटकी हल्दी डालें और इस आम के पत्ते के सहारे आप पूरे घर में थोड़ा थोड़ा जल का छिड़काव करें और बचा हुआ पानी पौधे में डाल दें। अगर आम का पत्ता ना मिले तो किसी पुण्य पुष्प के सहारे ऐसा कीजिएगा, हल्का हल्का कीजिएगा। हल्दी की सुगंध एक तो नकारात्मक ऊर्जा को भगा देती है और दूसरा घर में खुशियाँ लाती है, धन बढ़ाती है। तो ये छोटा सा प्रयोग है, लेकिन इसके फायदे आपको बहुत जल्दी मिलेंगे। तो हल्दी में ऐसा माना जाता है कि दैवी गुण होते हैं। दैवी गुण यानी कि ये बिल्कुल एक भगवान का आशीर्वाद लिया होता होता है हल्दी। आपने देखा होगा कि विवाह के समय वर वधु को हल्दी अर्पित की जाती है ताकि तमाम परेशानियों से, बाधाओं से बचाया जा सके। तो हल्दी आपके जीवन में आपके सफलता दिलाने वाला सबसे मुख्य वस्तु है। अगर पेट के संबंधित समस्याएँ हैं, खासकर आपका गुरु गड़बड़ है, तो पेट की परेशानी भी दूर होती है। तब आप नियमित रूप से पास के किसी मंदिर में हल्दी का दान करें तो लाभ होता है। अब हम बात कर लेते हैं आपके किचन में जो हल्दी है। हमने टॉपिक रखा कि हल्दी के डब्बे में क्या रख दें एक चीज की चमत्कार ही चमत्कार देखने को मिले। आपके घर में किचन में हल्दी का डब्बा तो होगा ही। अब हल्दी के डब्बे में, किचन में जो हल्दी का डब्बा आप रखते हैं, पहली बात तो उसे कभी खाली मत रखिए। हल्दी वाला जो डब्बा है कभी खाली मत रखिएगा, हमेशा उसे आप आधे से ऊपर ही रखिएगा। यानी कि ऐसा ना रखें कि बिल्कुल खाली पड़ा रहे, बिल्कुल ध्यान रखिए आधे से ऊपर रहे। उसमें एक तो सबसे पहली बात तो हल्दी के डब्बे में अगर आप चाहते हैं कि किसी की बुरी नज़र आपके घर में प्रवेश ना करे, या फिर आप चाहते हैं कि किसी की नेगेटिविटी आपके घर में ना प्रवेश करे, कोई तंत्र मंत्र क्रियाएँ ना करें, तब आप हल्दी के डब्बे में आप पाँच या छह साबुत लाल मिर्च रख दें। इससे आपके घर में अगर किसी ने कुछ कराया है या करने के सोचता है टोने टोटके या किसी तरह के तंत्र मंत्र बाधाएँ तो आएगा नहीं, और अगर आया है तो वापस चला जाएगा। हल्दी के डब्बे में धन प्राप्ति के लिए आप चाहते कि माता लक्ष्मी कृपा बरसे और आपके घर में इतना पैसा है कि आप संभाल ना पाएं, तो हल्दी के डब्बे में आप यानी कि पहली बात तो हल्दी के डब्बे में आप साबुत धनिया, ग्यारह दाने साबुत हल्दी में धनिया डाल दें, रख दें हल्दी के डब्बे में तो विशेष लाभ होता है, धन की प्राप्ति होती है। या फिर आप चाहें तो चांदी का सिक्का हो, माता लक्ष्मी जी का बना हुआ, या फिर आप एक रुपए का सिक्का ही हल्दी के डब्बे में रख दें चुपचाप तो विशेष लाभ होता है, धन की प्राप्ति होती है। हल्दी के डब्बे में आप लौंग और इलायची रख दें। लौंग और इलायची रखने से माता लक्ष्मी जी अति प्रसन्न होती हैं। हर कोई आपका दीवाना हो जाएगा। आप खुद अपनी आंखों से चमत्कार देखेंगे। अगर आप चाहते कि हर कोई आपका दीवाना हो और आप अपनी आंखों से चमत्कार देखना चाहते तो हल्दी के डब्बे में आप जरूर लौंग और इलायची दो दो मात्रा में आप रख दें तो विशेष लाभ होता है। या फिर आप चाहें तो एक रुपये का सिक्का या पाँच रुपये का सिक्का भी आप हल्दी के डब्बे में रख सकते हैं। माता लक्ष्मी को स्मरण करते हुए आप हल्दी के डब्बे में आप मिश्री के कुछ दाने रख दें तो माता लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में मान सम्मान में वृद्धि होगी, धन में वृद्धि होगी, गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी। हर कोई आपका दीवाना हो जाएगा और आपको मान सम्मान देना शुरू हो जाएगा, समाज में मान सम्मान में वृद्धि होगी। आप चाहें तो हल्दी के डब्बे में कुछ रखें या ना रखें, आप हल्दी के डब्बे में माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए आप विशेष तौर पर हल्दी की जो गांठ वाली हल्दी होती है, उस हल्दी की पांच मात्रा में हल्दी की गांठ आप डब्बे में, हल्दी पाउडर के डब्बे में रख दें तो विशेष लाभ होता है। जीवन में हर प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती है। या फिर आप चाहें तो हल्दी के डब्बे में आप काला तिल डाल दें। काला तिल डालने से विशेष लाभ होता है। अब चूंकि जो एक रुपए का सिक्का डालेंगे तो जब आप जैसे कि हल्दी उठा महिलाएं जब लेती हैं तो निकल जाता है, तो फिर उसको उसी बार यानी कि हल्दी के डब्बे में रख दें। तो ये चीज़ें हल्दी के डब्बे में रख दें तो चारों दिशाओं से पैसा आएगा, हर कोई दीवाना हो जाएगा आपका। आप खुद अपनी आंखों चमत्कार देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।